आपने इस आदमी का ठेला बर्बाद किया और उसका बहुत सारा नुकसान हुआ है, इसलिए इसकी सजा मिलेगी। Santosh शर्मा, गिरफ्तार करो इसे। karishma singh, आपकी बहन कब तक आ रही है?
बस एक आध घंटे में maddam sir आ जाएगी।
karishma singh, मेक श्योर कि सबको पता चल जाए कि वो आपकी बहन है।
जी।
इनकी तो कोई बहन ही नहीं थी, ये बहन कब पैदा हुई?
अभी एक दो घंटे में जब आएगी तो आप सबको पता चल ही जाएगा। इनकी बहन बिल्कुल इनकी तरह है, हूबहू हम शक्ल, और अब वही ये केस सॉल्व करेगी। और हाँ भैया, आप बता दीजिए आपका कितना नुकसान हुआ है, अंदर आकर रिपोर्ट लिखवाइए ताकि हम इसकी भरपाई करवा सकें।
एक मिनट, आप ही Haseena mallik है ना?
जी।
ओ, आप हैं। करिश्मा दीदी आपकी बहुत तरफदारी करती है, ये भी बताती है कि आप जज्बातों से बहुत चलती है, तो फिर ये रिपोर्ट काहे लिखवा रही है? ये भी जज्बात से सॉल्व कर दीजिए ना आप।
देखो रवीना, हम जज्बाती हैं, बेवकूफ नहीं। अच्छे से जानते हैं कि किसे जज्बात की जरूरत है और किसे हवालात की। हमें पता चला है कि तुम अपनी बहन के नाम पर बहुत गुंडागर्दी करती हो। चलो थाने में अंदर चल के हम तुम्हें फर्क समझाते हैं मान और अभिमान के बीच। ले जाओ इसे। और हाँ, karishma singh को फोन करिए, कहिए हमें बात करनी है अर्जेंट।
जी मैडम सर।
चलो अंदर।
चलिए।
ये क्या फास्ट चेंज करके आए मैडम।
जैन maddam sir.
जय हिंद।
आपने हमें तत्काल में बुलाया और हमारी बहन आई उसके बाद ऐसे बुलाया, समझ में नहीं आ रहा है।
जी हाँ, आई भी और हमने उन्हें लॉकअप में भी बंद कर दिया।
का? हमारी बहन लॉकअप में पहुंच गई? ऐसे कैसे maddam sir, समझ में नहीं आ रहा है, का हो गया, का किया उसने?
आप ही की बहन ने karishma singh आई और आते से ही भौकाल मचा दिया। एक बेचारा वो पानीपुरी वाला, उसका ठेला यहाँ रखा हुआ था, गिरा दिया उसे, सब कुछ तहस नहस कर दिया। तो जिस भौकाल से वो आई थी उसी भौकाल से हमने उन्हें लॉकअप में बंद कर दिया। बेचारा, क्या कसूर था उस ठेले वाले का?
उसका कसूर ये था कि उसका जीवन पानी नहीं पानी पूरी था।
हाँ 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 ठीक है, समझ गए, हम जाके बात करते हैं उनसे।
ठीक है, हम भी निकलते हैं, हमें भी काम है।
ठीक ठीक मैडम।
हम भी निकलते हैं, Santosh जी का मोबाइल रिचार्ज करवाना है, बहुत भयंकर काम है हमको।
ए बदनाम, एक चाय पिला फर्स्ट क्लास घटिया।
बदनाम भाई यार, हमें एक बात समझ में नहीं आई, ये दोनों बहनें बिल्कुल एक जैसी दिखती हैं, हूबहू एक जैसी शक्ल है, रत्ती भर का फर्क नहीं इन दोनों में।
और हमको भी एक बात समझ में नहीं आ रही है, अबे इससे पहले कभी वो यहाँ दिखी नहीं, आई क्यों?
राइट, एकदम करेक्ट बात। क्या करने आई होगी?
ए दोनों बागड़ बिल्ली, क्या फालतू में तुम जेम्स बॉन्ड बन रहे हो हैं? और मोरपंखी क्या रे? अरे वो करिश्मा मैडम ने उसको बुलाया है, वो हम शक्ल बहनों का केस सॉल्व करने के लिए। वो कहते हैं ना, जैसे कि लोहा लोहे को काटता है, वैसे हम शक्ल बहन हम शक्ल बहन के केस को काट देगी वैसे।
क्या बात कर, वो काटती भी है?
निकल निकल, अबे जाहिल गवार, अरे पकड़वाएगी वो, इसीलिए बुलवाया ना।
अच्छा, हम तो डर गए थे।
चाय पिला चल।
कमाल का आइडिया है संतू, डीएसपी सर का इमोशनल वीडियो बनाकर maddam sir को दिखाने का। <laughs> maddam sir को लगेगा डीएसपी सर उनके विरह में एकदम दीवाने हो गए हैं, उनके अंदर का प्यार जाग उठेगा, जज्बा तड़प उठेंगे, भड़क उठेंगे। वाह!
पर PushpaJi उनको मनाना आसान नहीं था, उनको समझाना पड़ा कि सोशल मीडिया भी जरूरी है ताकि लोगों को लगे कि वो भी उनकी तरह आम आदमी है, इजीली कनेक्ट हो पाए और है ना, हाँ इजीली कनेक्ट हो पाए।
हाँ हाँ हाँ,
फाइनली जाके वो मान गए और वीडियो बन गया। अब इमोशनल गाने पे एक डीएसपी की इमोशनल साइड।
वीडियो तो देखे कैसा बनाए। वाह संतू वाह, बिल्कुल वैसा ही वीडियो बनाए जैसा हमें चाहिए था। जैसे maddam sir ये वीडियो देखेंगे, हाँ भागी भागी डीएसपी सर के गले लगेंगी और कहेंगे हम बने तुम बने एक दूसरे के लिए, बिल्कुल हमारे और हमारे लल्ला के पप्पा की तरह। वैसे एक बात कहे संतू, चेहरे से जितने तुम भोंदू लगते हो ना उतनी तुम हो नहीं। अंग्रेजी में कहते हैं ना, I am proud of you.
Thank you Pushpi, love you.
चलो चलो।
maddam sir ये देखिए, जैसा आप चाहती थी बिल्कुल वैसा हो गया है। पूरी दुनिया को पता चल गया है कि रवीना हमारा हमशक्ल बहन है। अब आगे बताइए, आगे क्या करना है?
आगे वही जो होना चाहिए। अब जुर्म करेगी karishma singh, लेकिन इल्जाम लगेगा रवीना पर। वो रवीना जो किसी को ढूंढने से नहीं मिलेगी।
आइए मैडम जी, आइए, मैं लेकर आती हूँ। ये लीजिए, 5 लाख कैश है और 20 लाख की ज्वेलरी है। देखिए मैम, हमने तो अपना वादा पूरा किया, टचवुड। अभी आपकी बारी है अपना वादा पूरा करने की।
कल्लन का कबाब और karishma singh का वादा, यही दो चीजें बची हैं इस दुनिया में जिस पे भरोसा किया जा सकता है। आप उसी पे डाउट कर रही हैं?
नहीं
नहीं नहीं, ये देखिए आप, ये आपकी बेटी का ज्वाइनिंग लेटर है।
क्या बात कर रही हैं
जी, गोमती नगर स्टेशन में तुम कल ज्वाइन कर सकती हो बिना किसी टेस्ट, बिना किसी इंटरव्यू के, डायरेक्ट नियुक्ति, समझी?
मम्मा, ये तो सब इंस्पेक्टर पोस्ट का ज्वाइनिंग लेटर है।
Madam thank you so much.
हम चलते हैं।
हाँ madam, ले जाइए जी madam, thank you.
so much madam.
Touchwood, touchwood.
अरे एक मिनट मैडम, मैडम एक मिनट, क्या हो गया?
हटिए हटिए हटिए, आप यहाँ से हटिए।
मैडम एक मिनट, क्या हो गया बोलिए हमको।
हमें हसीना मैडम से मिलना है।
आप ऐसे डायरेक्ट नहीं मिल सकती।
चीता चतुर्वेदी, आने दीजिए उन्हें। आइए आइए, आप अंदर आकर बात करिए।
चलिए
मैडम।
शांत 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 शांति से बताइए क्या?
मैडम, आपके थाने की जो ऑफिसर है ना, karishma singh, उसने हमारे साथ में ठगी की है।
karishma singh ने?
हाँ मैडम, उसने धोखा दिया है हमें। पुलिस में नौकरी दिलाने के बहाने हमसे ना 25 लाख रुपए ऐंठ लिए उसने।
25 लाख?
मैडम हम तो बर्बाद हो गए। karishma singh ने सब कुछ लूट लिया। टचवुड।
टच वुड? इसमें क्या टच वुड?
नहीं चीते, वो इनका फ्लो फ्लो में निकल जाता है।
नॉलेज फ्लो है।
ये क्या कह रही हैं?
और वो कह रही है कि फ्लो फ्लो में निकल जाता है।
आप क्या कह रही हैं कि एसआई karishma singh ने आपको ठगा है? Are you sure?
हाँ मैडम हाँ, उन्होंने ना हमको सब इंस्पेक्टर की पोस्ट का एक फर्जी ज्वाइनिंग लेटर दिया। लेटर दिखाना, दिखाना लेटर। हाँ
दिखाइए।
ये देखिए मैडम।
karishma singh ने कहा कि गोमती नगर पुलिस थाने में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट का ये ज्वाइनिंग लेटर है और कहा कि आपकी नौकरी ना पक्की हो गई, कल सुबह गोमती नगर थाने में जाके आप रिपोर्ट कर दो। और जब ये वहां गई तो अरे बताना,
जब मैं ज्वाइनिंग के लिए गोमती नगर पुलिस थाना पहुंची तो वहां जाकर पता चला ये लेटर तो नकली है।
आप ना उस karishma singh को पकड़ लो और हमारे 25 लाख रुपए हमें वापस दिलवा दीजिए मैडम।
नहीं नहीं, ये गलत है, हमने पैसा नहीं लिया आपका, वो हमारी हमशक्ल बहन रवीना ने लिया है।
हम शक्ल बहन?
हाँ, हम शक्ल बहन, बिल्कुल हमारे जैसी दिखती है, पूरा शहर जानता है उसके बारे में, और वो ऐसा ही करती है। आप पहली नहीं है जिसको उसने ठगा है। हमारा कपड़ा पहन के, हमारा वर्दी पहन के ना सबको ठगती रहती है वो।
अरे तो पकड़िए ना उसे और दिला दीजिए हमारे 25 लाख वापस।
अब वो असंभव है।
क्यों? क्यों असंभव है?
क्योंकि उसने आज लालगंज नहर में कूद के आत्महत्या कर ली।
My God! क्या? रवीना बेटा,
रवीना दीदी,
ये क्या कर दिया तुमने?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, रिलैक्स PushpaJi, आराम से।
ये आप क्या कह रही है?
जी हाँ, उसका लाश मिल गया है, वो पंचनामा चल रहा है। तब ये वीडियो हमको एक आखिरी वीडियो भेजा। आज फिर से हमारा झगड़ा हुआ करिश्मा दीदी से। तंग आ गए हैं हम उनकी रोज रोज की डायलॉग बाजी से, इसलिए जान दे के आज हम ये टंटा खत्म कर देंगे। मरने जा रहे हैं हम। बाय।
नहीं नहीं बिल्ले, हम नहीं देख सकते ये वीडियो।
तो मत देखो ना माँ।
Karishma Singh, I am so sorry, ये बहुत ही दुख की बात है।
हाँ maddam sir, बहुत दुख का बात है ये, लेकिन भगवान को जो मंजूर। काश उसने हमारी बात सुन ली होती, ये चोर चक्का छोड़ दिया होता उसने, तो आज वह सबके सामने।
karishma singh, देखिए हम समझते हैं कि जो हुआ बहुत बुरा हुआ, लेकिन हौसला रखिए, सब ठीक हो जाएगा।
रवीना बेटा, ये क्या कर दिया तुमने?
देखिए अब जो हो गया वो तो हो गया, उसे कोई क्या कर सकता है।
एक मिनट, ये क्या चल रहा है? अरे यही है, अरे इसी ने लिए है ना हमारे पैसे, आप निकलवाइए हमारे पैसे। टचवुड।
अरे हमने नहीं लिए पैसे, टचवुड। हम यही कह रहे हैं ना, हमने नहीं लिए हैं, हमारी बहन रवीना ने लिए।
और रवीना तो अब इस दुनिया में नहीं रही ना।
अरे ये झूठ बोल रही है मैडम, ये सारे पैसे इसी ने लिए हैं, ये सब इसकी चाल है और इसकी कोई बहन वहन नहीं है मैडम।
क्यों? तो फिर ये वीडियो?
ये वीडियो में यही है मैडम, यही करिश्मा है और यही इसकी हम शक्ल बहन रवीना भी। मैडम ये सब झूठ बोल रही है, इतने भी बेवकूफ नहीं है हम, सब समझ में आता है हमें। ये सब लोगों को बेवकूफ बनाने के पैतरे हैं मैडम। अपनी फर्जी बहन खड़ी करके अपनी सारी करतूतें उसके सर पे मंड करके कानून की गिरफ्त से खुद साफ निकल जाना चाहती है मैडम। ये सब झूठ बोल रही है।
अरे ये क्या कह रही हैं आप दोनों? हमने खुद रवीना के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाई। कल यहीं पर एक गोलगप्पे के ठेले के साथ रवीना ने एक्सीडेंट कर दिया था। नहीं हो रहा आपको यकीन? ठीक है, चीता चतुर्वेदी, मार्केट में से विटनेसेस को बुलाइए।
जी मैडम सर। वो करिश्मा मैडम की हमशक्ल बहन है, नाम उनका रवीना ना।
हमने भी देखा है अपनी आंखों से, कोई शक?
हाँ, हम लोग भी देखे हैं, हमने भी देखा है, हमने भी देखा है।
अब आप लोगों को हो गई तसल्ली? हो गई? अब भी तसल्ली अगर नहीं हो रही है तो हम आपको रवीना के आईडी कार्ड्स दिखाते हैं। PAN card, Aadhaar card, voter ID. Karishma Singh, अपने आईडीज दीजिए प्लीज। आप चाहें तो इन आईडीज से क्रॉस चेक भी कर सकती हैं।
देखा, हमने कहा था ना कि सब झूठ है, इनकी कोई हमशक्ल बहन वहां नहीं है। अब पकड़ी गई ना सारी धांधली।
क्यों, क्या हुआ?
क्या हुआ? ये देखिए इनकी सो कॉल्ड हमशक्ल बहन रवीना की आईडी और ये देखिए karishma singh की आईडी, दोनों की आईडी में 3 साल का अंतर। कैसे? दो जुड़वा हमशक्ल बहनों में 3 साल का एज गैप कैसे हो सकता है मैडम?
क्यों नहीं हो सकता? तुम और तुम्हारी बहन निधि में भी तो 4 साल का अंतर है ना।
और तुम दोनों भी हम शक्ल हो, तो फिर ये कैसे हो गया?
मुझे माफ कर दीजिए मैडम, मुझसे गलती हो गई।
हम दोनों को माफ कर दीजिए मैडम, इसकी इस गलती में मैं भी बराबरी की भागीदार हूँ। अपनी बेटी की इच्छा और उसके उज्जवल भविष्य के लिए गलत और सही का फर्क मैं भूल गई और जो भी रास्ता सामने आया उसे मैंने अपना लिया। लेकिन मैं ये भूल गई कि झूठ तो कागज की नाव है, वो ज्यादा दूर तक और ज्यादा देर तक नहीं चलती। मैडम, शिवानी और निधि दोनों एक ही है।
मैडम, पुलिस ज्वाइनिंग की उम्र निकल गई थी मेरी, तो एजेंट को पैसे देकर मैंने नया आईडी कार्ड बनवा लिया और उस आईडी कार्ड पे मैंने 10th के एग्जाम दिए और इस तरह मेरा फिर से नया जन्म हुआ शिवानी के रूप में।
और फिर उसी एजेंट विनोद ने
है एजेंट विनोद, गजब छाट के नाम रखा है यार, एजेंट विनोद।
रिटर्न एग्जाम भी किसी और से दिलवा दिया शिवानी के लिए, और ये पड़ाव तो हम पार कर चुके।
एजेंट का नाम क्या बताया आपने?
विनोद।
विनोद।
लॉकअप में होगा मैडम सर वो।
तजुर्बा कहता है हमारा कि इरादा चाहे कितना भी नेक क्यों ना हो, अगर उसका तरीका गलत है तो फिर उस हासिल के कोई मायने नहीं होते। तुम पुलिस फोर्स ज्वाइन करना चाहती हो, ये हमारे लिए कितनी फक्र की बात थी, और तुम पुलिस बनने से पहले ही चोर बन गई। चीटिंग करके तुमने एग्जाम पास किया और तो और फर्जी आईडी भी बनवाई। तुम्हें पता है ना ये गैर कानूनी है। तुमने डिसअपॉइंट किया है शिवानी या निधि, जो भी तुम्हारा नाम है। तुम देश की सेवा करना चाहती हो तो उसके और भी तो तरीके हैं। उम्मीद करते हैं कि ये सब जब खत्म हो जाएगा तब तुम्हें सही तरीका अपने आप मिल जाएगा।
जी मैडम।
चीता चतुर्वेदी, उस ज्वेलरी वाले अमित को बुलाइए, उनसे कहिए उनकी जितनी भी ज्वेलरी चोरी हुई थी वो हमने जब्त कर ली।
जी मैडम।
Karishma Singh, एजेंट विनोद।
अभी लाते हैं उस टोपा आदमी को।
चलो चलो अंदर। बहुत उत्पात मचा के रखा है ना तुमने, बहुत शौक है ना तुमको फर्जी पेपर पे फर्जी नौकरी दिलवाने का। अब तुम कानून का थर्ड डिग्री देखोगे, समझे तुम? बहुत गलत काम किया है तुमने, लंबा जाओगे तुम।
अरे माफ कर दो मैडम, सारे रास्ते तो ढूंढती आई हो, और कितना थर्ड डिग्री दोगी? गलती हो गई और नहीं करेंगे, कसम उठवा लो हमसे, नहीं करेंगे।
हाँ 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 हाँ।
सरोज जी।
हाँ, ये लीजिए आपकी ज्वेलरी।
चेक करो चेक करो।
वो मैं
अम्मा तुम बकोगे या फिर लगाए घुसंड एक?
अरे मैं क्या कह रही था मैडम, देखिए आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी ज्वेलरी हमें ही वापस दिलवा दी।
तो ठीक है, आपको अपनी ज्वेलरी भी मिल गई है और इन दोनों को अपने किए का बहुत दिल से पछतावा भी है। लेकिन इस सब के बावजूद अगर आप रिपोर्ट लिखवाना चाहते हैं तो।
अरे जाने दीजिए मैडम, देखिए पछतावा बड़ी बात है, हम नहीं करा रहे इनके खिलाफ कोई रिपोर्ट विपोर्ट, लेकिन हाँ सच को सामने लाने के लिए जिस अनोखे अंदाज से आपने और आपकी पूरी टीम ने यह काम किया है, हम दिल से आप सबको सम्मान देना चाहते हैं।
थोड़ा धीरे चला लेते मैडम, अभी हम टेक ऑफ करने वाले थे।
सस्ती एक्शन फिल्म दिखा रहे थे क्या इसको? मरमरा जाएंगे आप ये हीरोगिरी के चक्कर में। क्या है ये सब?
अरे मैडम, सी ग्रेड आदमी से ए ग्रेड की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? Carry on.
अरे हीरोगिरी अभी दिखाए कहाँ है? अगर हीरोगिरी दिखाए ना तो आंखें चौंधिया जाएगी आपकी।
मैडम हमको लग रहा है इनके गाड़ी का फ्यूल वूल खत्म हो गया, इसलिए हम लोग से मदद मांगने के लिए रुके हुए हैं। क्या सर? चलिए ना मैडम, आप चलिए, छोड़िए, हटाइए।
अरे का फ्यूल वूल का बात कर रहा, मतलब का फिजूल का बात कर रहे हो भाई? हमें नहीं चाहिए पेट्रोल वेट्रोल।
अबे भिखारी, तो साफ साफ बताना तुझे क्या चाहिए। ऐसा आप कहते सर हमारे बारे में, अगर हम आपकी जगह होते तो।
ठीक है, हमको जो चाहिए ये मुजरिम चाहिए।
मैडम हमको तो लगता है ना PushpaJi की तरह इनका भी आँख खराब हो गया, कुछ दिख नहीं रहा है क्या सर?
<laughs> ये तो जन्मजात धृतराष्ट्र है।
नहीं, आप का बोलने का कोशिश कर रहे हैं, हमको समझ में नहीं आ रहा है कौन मुजरिम।
हम समझाते हैं, बंद तो हम इसे करेंगे, वो भी जेल में। Mister Cheetah Chaturvedi, you are under arrest.
है?
ये रख दे पीछे जरा,
पकड़े इसको।
खबरदार मिस्टर बुलबुल पांडे, अगर चीता को हाथ भी लगाया तो।
अरे चीता नहीं है,
ये चीटर है। ये चीटर है सर।
अरे ये चीता नहीं है, चीटर है। और आज ये चीता चीटर जो है पिंजरे में बंद होने जा रहा है। इसके नाम का FIR है हमारे पास।
का? दिखाइए FIR दिखाइए।
हाँ,
अब FIR का मुंह दिखाए वगैरह जो भी है वो थाने में जाके करेंगे। हैं? अभी फिलहाल इसको जीप में बिठाओ। आ भैया चलो।
एक मिनट, ऐसे कैसे बिठाएं, हम भी तो पुलिस है ना।
अच्छा, तो एक पुलिस वाली होके अपना सीनियर पुलिस ऑफिसर को अपना ड्यूटी करने से रोकेंगी आप? उसका नतीजा जानती हैं। और चलो चलो गिरफ्तार करो इसको।
हाँ, एक मिनट पकड़िए इसको।
एक मिनट मैडम।
नहीं चीता, तुम पता नहीं क्या गड़बड़ हो गया है, हम पता करते हैं, जब तक तुम जाओ।
ठीक है मैडम। हाँ? अरे रुको ना यार, यही खिलौना से हम भी खेलते हैं। आओ ना,
आ जाओ बैठ।
मिलते हैं मैडम। हैं?
ये वीडियो देखकर maddam sir एकदम पिघल जाएंगी।
देखो PushpaJi, गर्मी तो है इतनी कि आइसक्रीम पिघल जाए, लेकिन maddam sir पिघले।
बिल्ले अमर जड़ बुद्धि।
टीचर
नहीं कहे तो फिर बातें भी तो ऐसी मत किया करो ना, बात ऐसी करती हो। खैर
PushpaJi, Santosh जी, आपका डिस्कशन बाद में कीजिए, maddam sir आ गए हैं।
हाँ, देखो maddam sir के सामने बिल्कुल ओवर एक्टिंग मत करना तुम।
Santosh जी सीखो सीखो, PushpaJi से कुछ सीखो।
आ गई आ गई आ गई आ गई। हाय बेचारे डीएसपी सर, देखो तो एकदम ही देवदास बन गए हैं। ऐसा लगता है जैसे अगर इन्हें कोई जोक भी सुनाए ना तो बेचारे हंसने के बजाय रोना शुरू कर देंगे। अब
कौन? maddam sir.
जय हिंद maddam sir.
जय हिंद।
आप कब, हमारे कहने का मतलब है आप यहाँ कब, पता ही नहीं चला।
क्या छुपा रही हैं आप?
maddam sir वो हम डीएसपी सर के सोशल मीडिया पर उनके सैड वीडियोस देख रहे थे।
संतू क्या दिखाइए जरा।
हाँ हाँ दिखाइए PushpaJi, अब तो सोशल मीडिया पर है, छुपा कर क्या ही करेंगे, दिखाइए।
ठीक है, अब तुम इतना कहती हो तो देख लीजिए।
डीएसपी सर को तो देखकर लग रहा है अब उनके जीने की वजह ही नहीं बची।
बेचारे।
बेचारे डीएसपी सर।
लकी लकी, आग दोनों तरफ बराबर लग गई।
जय हिंद karishma singh. क्या हुआ, आप इतने गुस्से में क्यों हैं?
गुस्से में ही नहीं रहे तो क्या करे maddam sir. वो टोपा आदमी बुलबुल पांडे, उसने चीते को गिरफ्तार कर लिया और अपने थाने में लेके चला गया।
क्या?
क्या? क्यों? लेकिन
चीते को गिरफ्तार किया क्यों? कैसे?
क्यों?
मगर हाँ वो तो अच्छा, वो हम वहाँ।
अब मैडम बताइए ना क्या हुआ?
जुर्म पता हो तो ना maddam sir. उसने बस हमको ये बताया कि किसी ने उसके खिलाफ FIR दर्ज कर दी है और बस उठा के वो उसको थाने में ले गया। अगर चीते को कुछ हुआ ना तो उस बुलबुल पांडे का नाम मैया कसम जबड़ा फाड़ के अलग कर देंगे हम।
karishma singh शांत हो जाइए। बुलबुल पांडे ने अगर एक ऑफिसर को अरेस्ट किया है, कांस्टेबल को अरेस्ट किया है, तो I am sure उसके पास कोई सबूत तो जरूर होगा। हम पहले ठीक से समझ ले कि सिचुएशन क्या है।
नहीं नहीं maddam sir, ये साफ जाहिर है, ये जाहिर है कि वो पुराना दुश्मनी निकाल रहा है हम सबके साथ। झूठे केस के चक्कर में उसको गिरफ्तार करके लेके गया। हम नहीं छोड़ेंगे उस बुलबुल पांडे को।
karishma singh, आपके गुस्सा करने से चीजें और बिगड़ सकती है। अगर चीता ने कुछ नहीं किया है तो हम उसे सही सलामत वापस लाएंगे, ठीक है? हम अभी जाते हैं उसके थाने और पता लगाते हैं कि बात क्या है। Santosh शर्मा चलिए।
जी मैडम।
मिस्टर बुलबुल पांडे, चीता चतुर्वेदी के खिलाफ क्या FIR है?
क्या हसीना जी, अरे प्यार में धोखा दिया है एक लड़की को इसने।
क्या?
सर? बुलबुल सर,
ये है वो लड़की।
इश, सब कुछ भुला दिया, वफा का कैसा सिला दिया मेरे अमर प्रेमी।
का अमर प्रेमी? देखिए देखिए देवी जी, देवी जी प्रेमी तो हम हैं, लेकिन अमर प्रेमी जो आप बोल रही हैं ना, ये हम नहीं है। संतू जी बताइए ना इनको, समझाइए।
एक सेकेंड, अमर प्रेमी?
देखो तुम्हें कुछ कंफ्यूजन हुआ होगा, ये अमर प्रेमी नहीं है, ये है कांस्टेबल चीता चतुर्वेदी।
नहीं, ये मेरे अमर प्रेमी है। अमर प्रेमी जिए तो जिए कैसे बिन आपके।
गजब गजब गजब। ऐसा इतना प्यारा भोला भाला इंसान को अपना पर्सनल बता रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है संतू जी। ना ना
चीता शांत रहो, शांत।
देखिए मिस्त्री जी आप रोइए नहीं, तो हम भी रोने लगेंगे। ये लीजिए रुमाल लीजिए, आंसू पोंछिए। मैडम जी ऐसे ही हमारी मिस्ट्री रोती जा रही है।
वो सब तो ठीक है, अंकल जी आप क्यों रो रहे हैं?
एक्सक्यूज मी, हम कोई अंकल वंकल नहीं है, हम हमारी मिस्टी के बेस्टी हैं। प्लीज don't mind, हमारा नाम नमन है और हमें नमन कह के बुलाइए।
नमन भी ठीक ही है, इसमें माइंड क्या करना है, लेकिन आप रो क्यों रहे हैं?
काहे कि हमारी मिस्टी रो रही है और जब कभी भी हमारी मिस्टी रोती है ना तो हम भी रोने लगते हैं।
मिष्टी देखो, हो सकता है तुम्हें कुछ कंफ्यूजन हो गया हो। तुम्हारे पास कोई सबूत है कि यही अमर प्रेमी है?
देखिए ना, ये देखिए, और हाँ आप भी देखिए, इसी प्रोफाइल से आपने हमसे पूछा था ना हम आपके हैं कौन, और फिर हमने आपको जवाब दिया था हम तुम्हारे हैं सनम।
मिष्टी जी आपको ना कंफ्यूजन हो गया। संतू जी ये प्रोफाइल में फोटो हमारा है, लेकिन ये हमारा प्रोफाइल नहीं है, हमारे फोटो का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। मैडम सर ध्यान दीजिएगा।
तो तू का सलमान खान है जो तुम्हारा फोटो अपना प्रोफाइल में लगा के कोई लड़की पटाएगा?
अरे आप सब झगड़ा बंद करिए और हमारी बात सुनिए। आज से ठीक 6 महीने पहले हम दोनों ऑनलाइन मिले थे ना?
नहीं मिले थे।
मिले थे, और फिर जैसे ही तुम मिले और फिर दिल खिले।
मैडम जी इस बात को 6 महीने नहीं 7 महीने हो गए।
तुम्हें कैसे पता?
वो हम बेस्टी है ना मैडम। अब एक्चुअली मैडम हमारा फैमिली रेस्टोरेंट है, हम उसमें मैनेजर हैं, तो कस्टमर को मैनेज करते करते ना हमारी जो बुद्धि है ना बहुत शार्प हो गई है।
क्या नाम है रे तुम्हारा रेस्टोरेंट का?
सफाचट रेस्टोरेंट।
<laughs> मतलब का तोहरा सर से इंस्पायर होके नाम रखे हैं सफा चाट।
फिर क्या हुआ?
अरे होना क्या था, उसके बाद इन्होंने हमसे बात करना शुरू किया और फिर हमें लगा यही है वो जिसका हमें इंतजार था। फिर अमर प्रेमी ने भी हमसे प्यार का इकरार कर लिया। ये देखिए देखिए। और फिर जब हमने इनसे मिलने के लिए कहा ना तो ये देखिए इन्होंने अपनी प्रोफाइल को ही डिलीट कर दिया। क्यों अमर प्रेमी जी, दिल मेरा चुराया क्यों, जब ये दिल तोड़ना ही था।
मुंह से तो बोल दिया, अब कहां से बोलेंगे कि आपको भरोसा होगा? नहीं है मेरा प्रोफाइल, नहीं हम है वो अमर प्रेमी।
अरे तो काई भोली सी लड़की झूठ बोल रही है।
देखिए mister Bulbul Pandey, profile picture लगा देना इस बात का सबूत नहीं है कि ये अमर प्रेमी है।
अरे हसीना जी आप काहे टेंशन ले रही है, हम प्रूव कर दूंगा ना कि Cheetah ही अमर प्रेमी है।
देखिए मिस्टर बुलबुल पांडे, हम अच्छे से जानते हैं कि आप ये सब सिर्फ अपनी पर्सनल खुन्नस निकालने के लिए कर रहे हैं, लेकिन हम आपको कामयाब नहीं होने देंगे।
<laughs> ठीक है, बिल्कुल कोशिश कर लीजिए हसीना जी। आज फ्राइडे है, शुक्रवार, 2 दिन तो बेल मिलने से रहा, 2 दिन इनकी खातिरदारी की जिम्मेदारी हमारा होगा।
Madam sir.
टोपा आदमी है maddam sir ये, हम समझ रहे हैं इसके दिमाग में क्या चल रहा है। अगर Cheetah को खरोच भी आया ना तो उस बुलबुल पांडे का हम ऐसा रॉकेट बनाएंगे ना कि धरती पर पैर रखने लायक नहीं रहेगा वो।
क्या करेंगी आप karishma singh? एक ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर को मारेंगी?
आपको maddam sir हमसे बस इतना ही उम्मीद है ना?
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये तिलमिलाती हुई कहाँ जा रही है आप?
हमारा ना सर दर्द हो रहा है PushpaJi, इसलिए हम दीवार की तरफ जा रहे हैं।
तो दीवार पर सर पटक के क्या होगा? कच्ची दीवार है, टूट जाएगी। आप हमारे साथ चलिए, पक्की दीवार की तरफ ले चलते हैं आपको। नहीं, किसी का तो भला हो।
हम अपना सर फोड़ने नहीं जा रहे हैं, हम शीर्षासन करने जा रहे हैं। जाएं।
maddam sir, maddam sir, अमर प्रेमी की लोकेशन मिल गई है।
हाँ
गुड, वेरी गुड। लेकिन ये पता कैसे लगा?
सबसे पहले तो आपने जो वेरी गुड बोला ना उसके लिए it's okay. और आईपी एड्रेस हैक करके मुझे लोकेशन मिला है।
सिंगाड़ा।
बिल्ले, का है, का लोकेशन है?
लोकेशन है सफाचट रेस्टोरेंट।
क्या नाम है तुम्हारा रेस्टोरेंट का?
सफाचट रेस्टोरेंट।
एक मिनट, नमन के रेस्टोरेंट का नाम है सफाचट रेस्टोरेंट, करेक्ट?
जी।
इसका मतलब नमन ही अमर प्रेमी है। लेकिन अगर ऐसा है तो वो मिष्टी से झूठ क्यों बोल रहा है?
इस नमन का तो हम ऐसा चमन बनाएंगे ना कि टेप रिकॉर्डर की तरह सब उगल देगा वो। हमें Cheetah को किसी भी हाल में बेगुनाह साबित करना है maddam sir. हमें ये केस हमारे तरीका से सॉल्व करने दीजिए।
ठीक है करिए, लेकिन जो कुछ भी करेंगी कानून की जद में रहकर करेंगी, क्लियर?
हाँ
हाँ। बिल्ले, ये नमन का फैमिली रेस्टोरेंट है।
हाँ।
नमन तो यहाँ मैनेजर वाला काम कर रहा है और मालिक की गद्दी पे कोई और बैठा हुआ है, ये क्या चक्कर है?
मैडम, बंगले का मालिक होता है वो अपने पौधे को पानी दे, इसका मतलब ये नहीं कि बंगले का मालिक मालिक बन गया है ना। समझे माली बात? मेरी बात।
बिल्ले चंपत, खेल गए तुम।
It's my pleasure.
अरे कोई मैडम का ऑर्डर लो ना। नमन भैया किसी को भेजो ना।
रघु।
नमन भैया एक बात पूछें, अगर लड़कियों को बोल्ड एंड ब्यूटीफुल बोलेंगे तो किसी गंजे आदमी को क्या बोलेंगे?
क्या बोलेंगे?
Bold and beautiful. अरे रमन भैया देखो सीरियस हो गए। अरे मजाक कर रहा हूँ, सीरियस हो जाते हो आप भी।
जी मैडम, क्या लाऊं आपके लिए?
दो चाय लेकर आना, फ्री, शुगर फ्री।
अमर प्रेमी रुको, हम एसआई karishma singh, महिला पुलिस थाना से।
हाँ मैडम, हम ही अमर प्रेमी।
हाँ हमको मालूम है तुम अमर प्रेमी हो, हमें जो जानना है ना वो बताओ। तुमने अपने प्रोफाइल पिक पे हमारे थाने के चीते का फोटो का लगा रखा है?
वो हमको इंटरनेट पे मिला और हमने लगा लिया।
ओ चमन, मैं कब का ऑर्डर दिया तेरे वेटर को? ऑर्डर लेके आएगा या वो भी तेरे बालों की तरह कभी नहीं आएगा?
क्या हुआ वो ऑर्डर?
हाँ अभी भेज देंगे। अच्छा एक जोक और, एक जोक और। अगर किसी टकले आदमी को उर्दू में भगाना हो तो क्या कहेंगे?
क्या कहेंगे?
टकलिया। अरे मजाक कर रहा हूँ यार, हर छोटी छोटी बात पे सीरियस होना जरूरी है।
अमाओ, मजाक करने का बहुत आदत है तुमको। हाँ, ये कब से तुमने गंजा और टकला लगा रखा है? अपने जबान को ना तमीज का आदत डालो, वरना बदतमीजी के हम ब्रांड एम्बेसडर है, समझ गए तुम? और तुम भी सुन लो, एक और बार गंजा या टकला बोल के किसी का मजाक बनाया ना तो तुम दोनों के बाल जीप से बांध करना थाने तक लेकर जाएंगे घसीटते हुए, समझे? तुम चाय लेकर आओ, तुम हमारे साथ आओ अमर प्रेमी। तुम्हारा कोई भी जोक नहीं उड़ाएगा, ठीक है? तुमको नहीं सुनने को मिलेगा। तुम बस हमको एक बात बताओ कि तुमने अपना पिक्चर काहे नहीं लगाया, किसी और का काहे लगाया?
यही सब बेइज्जती मैडम। हम जवान बाद में हुए लेकिन उससे पहले हमारे बाल गायब हो गए।
घर से लेकर कॉलेज तक न जाने लोगों ने हमें टकला, गंजा, उजला चमन, क्या क्या नहीं कहा। और अपने गंजेपन को बचाने के लिए हमने Cheetah जी की फोटो का इस्तेमाल किया।
रखो। बहुत बढ़िया, अभी माफी मांगिए।
मांगो। सॉरी नमन भैया।
अब कट लिए। एक बात बताओ, तुम अपनी बेस्ट फ्रेंड मिष्टी को धोखा काहे दे रहे हो?
मैडम हम धोखा काहे देंगे?
धोखा वाली बात हुई ना।
नहीं नहीं मैडम, हम धोखा उसे काहे के लिए देंगे? हमारे माता पिता के बाद वही एक ऐसी लड़की है जिसने कभी हमारे गंजेपन की वजह से हमें कम नहीं आंका। हमारी बहुत केयर करती है वो, हमारी सिर्फ दोस्ती नहीं हमारी जान है, और हम उसे बहुत प्यार करते हैं मैडम,
तुम बहुत प्यार करते हो मिष्टी से?
बचपन से मैडम।
<laughs> एक तरफा।
बिल्ले।
लेकिन कभी प्रपोज नहीं कर पाए, डरते थे कि मना कर देगी तो, और किसी भी लड़की के सपनों का राजकुमार गंजा तो नहीं हो सकता ना। और हमें ये भी पता था कि कुछ दिन बाद उसकी लाइफ में कोई आ जाएगा और वो हमें छोड़कर चले जाएगी, इसलिए हम बस उसे एंगेज रखना चाहते थे। इसलिए हम अमर प्रेमी बनकर उसे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा और उसने एक्सेप्ट भी की। और फिर नमन ने अपने दिल की बात अमन प्रेमी बनकर सब कह दी उससे। चैट करते करते मिस्टी को भी हमसे प्यार हो गया, और जब उसने हमसे मिलने के लिए कहा तो हम बहुत डर गए। हमें अच्छे से पता था कि अगर हम मिस्टी से मिलने जाएंगे तो उसे हमारी सच के बारे में पता चल जाएगा और हमारे एक तरफा प्यार की वजह से हमारी दोस्ती खत्म हो जाएगी।
देखो नमन, अगर तुम चाहते हो कि वो तुम्हें अपना ले, तुम्हें एक्सेप्ट कर ले, तो तुमको पहले अपने आप को अपनाना होगा, तुम्हें खुद को एक्सेप्ट करना होगा पहले।
बिंदास जाकर बोल दो, जो आग इधर है वही आग उधर है, जो प्यार इधर है वही प्यार उधर है। ये गंजपन की दीवार तोड़ दो।
नहीं नहीं, हमको छोड़ देगी, हमें पता है, नहीं कभी करेगी एक्सेप्ट हमको।
नहीं नहीं नमन, मत घबराओ, बिल्कुल भी मत घबराइए। वो करेगी तुम्हें एक्सेप्ट, वो अपनाएगी तुमको। हम तुम्हारा साथ देंगे, हम तुम्हारे साथ हैं।
क्या हुआ करिश्मा जी, आप इतनी उदास क्यों लग रही हैं?
PushpaJi, जिस दर्द से अभी नमन गुजर रहा है ना, उस दर्द से ना हम भी गुजर चुके हैं, पता है आपको। छोटा पैकेट, बोनी, छुटकी, पता नहीं क्या क्या कह के हमको चिढ़ाते रहते थे। बहुत अच्छे से याद है हमको। हमको पता है क्या बोलते थे कि पुलिस में तो तुम कभी जिंदगी में भर्ती नहीं हो सकती थी, ऐसा बोलते थे। लेकिन तब ना PushpaJi, बबीता मैडम ने ना हमारा बहुत साथ दिया था, हमको बहुत स्ट्रॉन्ग किया उन्होंने, और उसी आत्मविश्वास के साथ हमने उस परिस्थिति का सामना किया। और देखिए आज
कहाँ से कहाँ पहुंच गई।
हाँ, मजा आएगा।
इसको नहीं ले जाएंगे, इसको नहीं ले जाएंगे।
सिर्फ दोनों ही जाएंगे।
करिश्मा जी, हमने आपको कभी बताया नहीं, मगर स्कूल में हमारी हल्की हल्की मूछें हुआ करती थी। स्कूल के सारे बच्चे, यहाँ तक कि सारे शिक्षक भी हमें मुच्छड़ मुच्छड़ कह के चिढ़ाते थे।
मुझे हो तो नथुलाल जैसी वरना ना हो आए।
फिर एक दिन ऐसे ही किसी एक लड़के ने हमें चिढ़ाया, हमें इतना गुस्सा आया ना कि उसको पकड़ के हमने ऐसा कंटाप लगाया और सबसे कहा, अगर किसी को भी हमारी मर्दानगी पे शक है ना तो सामने आ जाए। उसके बाद किसी की हिम्मत नहीं हुई दोबारा हमें चिढ़ाने की।
आप लोगों का तो कुछ भी नहीं है PushpaJi. मेरे माँ बाप ने मुझे इतने सम्मान के साथ मेरा नाम रखा बिल्लू जी, लेकिन जब से मेरे बाल बच्चे बचे नहीं तब से लोग मुझे पुकारने लगे गंजा, काला, मोटा। तो मैंने खुद पर ही हंसना शुरू कर दिया। <laughs>
कंटिन्यू।
तो उसके बाद लोगों ने चिढ़ाना बंद कर दिया।
मुझे कभी किसी ने नहीं चिढ़ाया, मैं हमेशा से परफेक्ट थी।
अरे हम ये चाहते हैं कि नमन जैसा भी है खुद को उसी रूप में स्वीकार कर ले बस, और फिर आत्मविश्वास के साथ ना हर परिस्थिति का सामना करे।
सही बात है।
ये क्या कह रही हैं आप? नमन ही अमर प्रेमी है?
हाँ।
मिष्टी, Cheetah इनोसेंट है, तुम्हें केस वापस ले लेना चाहिए।
क्या कह रही हैं आप हसीना जी? ये बकवास सुनने के लिए आपने हमें यहां बुलाया है? एक लड़की के दोस्त को ही उसका मुजरिम बना दिया। अपने थाने के कांस्टेबल को बचाने के लिए आप एक मासूम पर इल्जाम लगा रही है। क्या सबूत है आपके पास?
सबूत खुद नमन ही है और इतना चिल्लाने की जरूरत नहीं है बुलबुल पांडे। नमन, सच बताओ। देखो घबराओ मत, वो बताओ जो कल तुमने karishma singh को बताया था।
karishma singh ना, मतलब जो केस हमारे पास है आपने karishma singh को वहां पूछताछ के लिए भेज दिया।
हमने वहां उन्हें एज अ पुलिस ऑफिसर नहीं भेजा था।
नहीं नहीं नहीं, हम समझ गए। अगर karishma singh गई होंगी तो उसने जरूर इसे डराया होगा, धमकाया होगा, ये मानने के लिए कि यही अमर प्रेमी है। कहो नमन, तुम बिल्कुल मत डरो, कहो कि तुम्हें karishma singh ने डराया था। देखो अगर तुमने सच सच नहीं बताना तो तुम मुझे जानते नहीं हो।
बुलबुल पांडे, अब कौन धमका रहा है उसे, हम या आप?
अरे बिस खोपड़ा, तू धमका रहा है तू। सर हमारा मतलब है कि ये हमको ऐसा बोलती अगर हम आपकी जगह होते तो।
नमन, घबराओ मत, हिम्मत रखो और सच बताओ।
नमन, तुम ही अमर प्रेमी हो। दुश्मन ना करे, दोस्त ने वो काम किया है।
हम नहीं हैं अमर प्रेमी,
बाजी जो है हमारे हाथ में आ गई है haseena mallik, अब तो शिकारी जो है शिकार करके रहेगा।
नमन, तुम ही अमर प्रेमी हो। दुश्मन ना करे, दोस्त ने वो काम किया है।
हम नहीं हैं अमर प्रेमी। मिस्टर जी, हमने आपको धोखा नहीं दिया है।
<laughs> ये हुई ना बात।
तुम क्या कह रहे हो?
नमन, सच सच बताओ, क्या ये महिला पुलिस थाने वालों ने तुम्हें प्रेशर किया था ये कबूल करने के लिए कि तुम ही अमर प्रेमी हो? बताओ नमन, जो सच है वो बताओ। डराया था तुम्हें, धमकाया था?
हसीना जी, सबूत है हमारे पास कि कैसे आपने अपने थाना का इज्जत को बचाने के लिए एक मासूम को डराया, धमकाया, उससे कन्फेस कराया। देखिएगा, देखिएगा आपके इस थाना का इज्जत को कैसा हम मिट्टी में मिलाते हैं।
तुम्हारे पास सबूत है बुलबुल पांडे, लेकिन हमारे पास सच है जो ज्यादा दिनों तक दबा हुआ नहीं रह सकता। ये जो तुम्हारे नापाक मंसूबे हैं ना, हम इन्हें कभी कामयाब नहीं होने देंगे। लगाओ जितना जोर लगा सकते हो, सच तो बाहर आएगा, क्योंकि ये महिला पुलिस थाना है। ना यहाँ से कोई मुजरिम खोला गया है और ना ही हमने कभी किसी बेगुनाह को सजा दी है।
कहा उसने ऐसा कहा हमारे बारे में कि हम उसको धमका रहे थे? इसकी मैया का बिल्ले से पूछो, बिल्ला वहां था, हमने कितना जज्बात से जज्बात मिलाकर उससे बात किया था, वो ऐसा बात कर रहा है हमारे बारे में। बिल्ले बताओ,
पूछने के लिए कहा भी किससे, वो भी बिल्ले से।
हैं?
नहीं नहीं, इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। वो क्या है ना, आपका प्रभाव ही ऐसा होता है हमेशा कि आप हमें भी कभी कहती है ना कि आइए आपके पैर दबा देते हैं, तो हमें सुनाई देता है आइए आपका गला दबा देते हैं। बताइए।
बहुत हंसी आ रहा है।
नहीं।
इसमें हमारा गलती नहीं है कि आपके कानों ने इस्तीफा दे दिया है। अब हम आपको PushpaJi बोलते हैं, आपको सुना ही आता है चुड़ैल, तो हम क्या करें?
एक मिनट एक मिनट, आपने हमें चुड़ैल कहा?
नहीं हमने कहा नहीं, ऐसा आपको सुना ही आ सकता है।
नहीं नहीं नहीं, आपने कहा इसलिए हमने सुना ना।
नहीं हमने कहा नहीं, ऐसा सुनेंगी आप। चुड़ैल
नहीं,
मैडम PushpaJi की जो बात है उससे हम थोड़ा सा मतलब इत्तू सा सहमत है।
हाँ मतलब आपने हमें ही चुड़ैल कहा है ना?
हाँ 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 हाँ,
माँ के नाक में मुक्का मारेंगे।
PushpaJi को
समझ में आया किसको? हाँ, और एक शब्द और निकला ना अभी तुम्हारे मुंह से तो ये नमन का गुस्सा ना साथ में मिलके गला दबा देंगे यहीं तुम्हारा।
माँ
हाँ तो फिर क्यों ऐसी हरकतें करते हो? हाँ हमारी बहू रानी है वो।
हमारा दिमाग का संतुलन बिगड़ चुका है, हमें सामने भी नमन दिखाई दे रहा है। योगा करने का जरूरत है हमको।
योगा नहीं योग ही है वो, नमन ही है, नमन करो।
हाँ
तुम्हारी मैया,
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, भाई तुम्हारे पास इतना गुर्दा आ गया कि तुम खुद यहाँ मार खाने चले आए?
हम हैं ही इसी लायक, आप मारिए मैडम हमें।
तुमने बोला झूठ।
कहाँ?
रुकिए मैडम रुकिए, ये बुलबुल पांडे की तरफ से आया है, आपको उकसा रहा है ताकि आप उसको मारो और वो हिडन कैमरे से ये सब शूट करे और इसका केस मजबूत हो। हम देखते हैं हिडन कैमरा कहाँ है।
अरे नहीं है मैडम, हम कह रहे नहीं है।
नहीं नहीं हिडन होगा, hidden हिडन.
बिल्लू पीछे हो जाओ। अरे जब वो कह रहा है नहीं है कैमरा। हाँ ठीक है,
Okay I done.
सॉरी मैडम जी, हमसे गलती हो गई और हमें यहाँ पे किसी बुलबुल ने नहीं भेजा है, हम खुद माफी मांगने आए हैं आपसे। हम पूरी रात सो नहीं पाए, हम यही सोच रहे थे कि आपने तो हमारी इज्जत बचाई और हमने धोखा दी थी आपको।
हाँ दिया ना तुमने धोखा दिया, काहे दिया धोखा? सच काहे नहीं बताया?
हम डर गए थे कि मिष्टी को पता चलेगा कि हम ही अमर प्रेमी है तो वो हमसे दोस्ती भी तोड़ लेगी, इसलिए हम बता नहीं पाए कुछ भी।
तुम्हारा इस बेवकूफी के चक्कर में ना हमारा चीता वहां सजा काट रहा है, तो क्यों तुम सच नहीं बता देते मिष्टी को? हाँ क्या दिक्कत है तुम्हारा भाई?
नहीं मैडम जी, हमसे ये नहीं हो पाएगा। आप कुछ भी कहोगे हम वो सब कुछ कर लेंगे, लेकिन हम ये नहीं कर पाएंगे।
नहीं कर पाओगे तो हमें भी अचार नहीं डालना है तुम्हारा। दफा हो जाए यहाँ से, नहीं तो लगा देंगे कंटा अभी। दफा।
रुक जाओ नमन।
जय हिंद maddam sir.
जय हिंद। एक बात बताओ नमन, हम जैसा कहेंगे क्या तुम वैसा करोगे?
हाँ maddam sir, लेकिन करना क्या होगा?
तुम्हें हमारे साथ कोऑपरेट करना होगा।
कोऑपरेट? कैसा कोऑपरेट maddam sir?
अपने गंजेपन की वजह से जो तुम अपना कॉन्फिडेंस खोते जा रहे हो वो हम वापस लाने की कोशिश करेंगे। दोगे हमारा साथ?
ठीक है madam sir.
Pushpa ji, Counselling.
Ji madam sir. हाँ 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 madam sir.
PushpaJi ध्यान से, मैं चाय पीकर आता हूँ।
जी आप आइए, गुस्सा काबू में रखिए, हम सब संभालेंगे।
maddam sir ये एक नंबर का टोपा इंसान है, इससे सच नहीं बोला जाता है। महिला पुलिस थाना की इज्जत का कचरा कर दिया और अब इसका कॉन्फिडेंस बढ़ा रही है। कॉन्फिडेंस नहीं, इसका कन्फेशन चाहिए madam sir.
Karishma Singh, confidence के जरिए ही कन्फेशन भी मिलेगा। आप बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए।
Madam sir idea दे रही है या फिर चूरन दे रही है? अब एक बात बताओ, कनेक्शन और कन्फेशन में क्या कॉन्फिडेंस? नहीं नहीं नहीं, कॉन्फिडेंस और कन्फेशन में क्या कनेक्शन? अमर नहीं, कनेक्शन और अमर जो बोला नहीं जा रहा वो किसी के भेजे में क्या घुसेगा? हमको कुछ और सोचना होगा, ये फ्लॉप आइडिया है।
आप दोनों को सोचने की जरूरत नहीं, ये केस मैं सॉल्व करूंगा बिल्कुल स्पाई।
तुम्हारे चार बाल उलझ जाते हो, उसको तुम सुलझा नहीं पाते हो, तुम केस सुलझा दोगे?
नहीं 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 मैडम, ये केस सॉल्व करने के लिए जो चीज चाहिए ना वो चीज मेरे पास है, सिर्फ मेरे पास।
हमारा ऐसा कौन सा चीज है जो हमारे पास नहीं है, जो maddam sir के पास नहीं है लेकिन तुम्हारे पास है?
<laughs> This one.
अमाओ कायदे में रहो तुम। क्या हमारे पास दिमाग नहीं है? तुमको नहीं लगता तुम ज्यादा बोल रहे हो? एक कंटाप मारेंगे ना दाईं तरफ बाईं तरफ के बाल झड़ जाएंगे तुम्हारे सारे।
नहीं नहीं मैडम, मैडम देखो गलतफहमी हो गई। ये मतलब दिमाग के ऊपर ये जो टकला है ना, ये इसकी बात कर रहा हूं मैं, ये सिर्फ मेरे पास है, बिल्लू the spy के पास। और ये टकला मुझे लायक बनाता है ये केस सॉल्व करने के लिए, समझे आप?
ऊपर से टकला अंदर भूसा, तुम्हारे ऊपर क्या निर्भर होंगे हम?
हाँ
भागो यहाँ से, हम करेंगे ये सॉल्व, हम कुछ सोचते हैं।
ठीक।
<laughs> हम सोचते हैं, हम सोचेंगे इस केस के बारे में, क्योंकि ये केस हम ही सॉल्व करेंगे, because I am Billu the spy.
ये देखो, इनके सर पे बाल नहीं है, मगर अपनी फिल्मों में हीरो, विलन, गाड़ियां सबको उड़ा उड़ा के कितने बड़े निर्देशक बन गए हैं, है ना? और ये इन्हें देखो, इनके सर पे भी बाल नहीं है, मगर इनके सोशल मीडिया पे करोड़ों चाहने वाले हैं। हमारे कहने का मतलब ये है कि सर पे बाल नहीं है मगर इन्होंने भी अपना मुकाम बना लिया ना। तो बात बाल होने से नहीं, अपने नेक ख्यालों से बनती है।
सिर्फ 2-3 सक्सेसफुल लोगों को दिखाकर आप हम गंजों की दुनिया नहीं बदल सकती मैडम। सच कहूं ना तो हम गंजों को ना तो प्यार मिलता है, ना इज्जत मिलती है और ना ही हमारी शादी होती है। मिलता है तो सिर्फ रिजेक्शन। अब आप ही बताइए, अब बचपन से लेकर अभी तक किसी आदमी को गंजे होने की वजह से उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा तो उसका कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा, बताइए मैडम।
तुम गलत सोच रहे हो, ऐसा नहीं है। गंजे लोगों को भी प्यार मिल सकता है, इनफैक्ट मिलता है।
ऐसा ही है मैडम। जरा बताइए आपका अनुभव प्यार में क्या कहता है?
प्यार में इनका अनुभव I love you कहता है।
PushpaJi, अब तुम क्या कहना चाहते हो हमें समझ में नहीं आ रहा।
मैडम हमारा अनुभव से मतलब ये है कि आपका प्यार में क्या एक्सपीरियंस है। क्या कभी आपको किसी गंजे आदमी से प्यार हो सकता है?
नहीं नहीं, हमारे कहने का मतलब ये है कि इन्हें किसी बाल वाले इंसान से पहले से प्यार हो चुका है।
देखा देखा, हम भी तो वही कह रहे हैं कि लड़कियां किसी भी गंजे आदमी को पसंद नहीं करती हैं। जरा आप बताइए, जरा सोचिए जरा सा कि जिससे आप प्यार करती हैं अगर वो गंजा होता तो क्या आप उससे प्यार करती?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, हमें इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
अरे मैडम आपका चेहरा देख के पता चल रहा है कि आपको फर्क पड़ता है या नहीं। ये सब बातें ना किताबों में अच्छी लगती हैं, रियल लाइफ में इनका कोई वैल्यू नहीं होता है।
अरे सुन, ओहो, इसका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के चक्कर में maddam sir हमारे काउंसलिंग का कॉन्फिडेंस कम होता जा रहा है। इसके लिए कुछ नया तरीका ढूंढना पड़ेगा।
आप ये मैरिज ब्यूरो बंद कर देंगी ना तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा वापस।
वो
maddam sir, नमन के लिए मेरे पास एक आइडिया है।
अरे वाह नमन भाई, क्या लग रहे हो यार, एकदम हीरो। एक ऑटोग्राफ दो ना।
ये क्या किया आप सबने?
भला किया आपका। आपको बाल चाहिए थे ना, हमने आपको बाल दे दिए। अब आपको कॉन्फिडेंस आ रहा होगा, फिर आपकी शादी हो जाएगी, फिर आपके बच्चे हो जाएंगे, फिर आप बाल बच्चे वाले हो जाएंगे। आ रहा है कॉन्फिडेंस?
आ रहा है।
यस।
कॉन्फिडेंस नहीं है, एलर्जी आ रही है हमको, खुजली हो रही है हमको बहुत जोर से। अरे हमको विक्स से एलर्जी है। नहीं, पानी पानी कहाँ है?
लो, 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 पानी।
पानी कहाँ है?
अरे पानी नहीं है, पानी पानी दो हमको।
तू क्यों आया? तू क्यों आया?
अरे चाय तो क्या ठंडी चाय लेके।
पानी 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 दूर।
कहाँ से पानी?
पानी दो हमको। आप लोगों को क्या लगता है कि हमने ये सब खुद ट्राई नहीं किया? हवा से लेके दवा तक सब बदल दिए, फिर भी हमारे बाल नहीं आए एक भी। डायबिटीज के पेशेंट हैं, इसलिए हेयर वेविंग भी नहीं करवा सकते।
इस सब से कुछ नहीं होगा maddam sir, हमको कुछ और सोचना होगा।
क्या कोई आइडिया है आपके पास?
आई आई आई।
तरकी भाई?
नहीं नहीं, बदबू आ रही है।
नहीं बदबू, अरे फिर का?
मर जाएगा आदमी।
बाबा, ये गोबर में से बिल्लू की बदबू क्यों आ रही है?
अबे गोबर से बिल्लू की नहीं, बिल्लू से गोबर की बदबू आ रही है।
हाँ तो बात तो एक ही हुई ना।
वो क्या हुआ कि मैं ये गोबर लेने तबेले में गया तो तबेले ने मालकिन ने मुझे गोबर तो दे दिया, लेकिन ऊपर से पैसे मांगे। मुझे क्या पता गोबर के लिए पैसे लगते, और आपको तो पता है मेरे पास पैसे होते नहीं, तो मैंने गोबर चुरा लिया। और जैसे मैंने गोबर चुरा लिया उसने देख लिया।
किसने? मालकिन ने?
नहीं नहीं, भैंस ने। हाँ भैंस ने देख लिया। वो साइड में ना खूंटे पे बंधी हुई भैंस थी, उसने देख लिया, उसने आवाज लगा दी।
मालकिन को?
नहीं नहीं, भैंस को। वो साइड में दूसरी एक भैंस थी खूंटे से बंधी।
अरे गंदा कर दिया गंदे आदमी।
सर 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 हट। उसको आवाज लगाई और उसने मुझे देखा और पूंछ मार दी। वैसे मैं कीचड़ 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 में गिर गया और मैं भागा वहां से, तो मेरे पीछे पड़ी भैंस Santosh जी, भैंस कैसे पड़ सकती?
भैंस।
वो तो खूंटे से बंधी थी ना। मालकिन मेरे पीछे पड़ी, तबेले की मालकिन वो मेरे पीछे पड़ी। लेकिन मैंने तो शपथ ली थी कि गोबर लेकर आऊंगा, इसलिए गोबर से लथपथ होके आया, लेकिन शपथ नहीं तोड़ी। भले मैं हुआ गोबर से लथपथ लथपथ।
अबे बिल्ले, तब ये भी बता दे कि तू सच में गोबर लाने गया था कि भैंस ने तेरे ऊपर कर दिया?
निकल रही, निकल निकल,
निकल। गोबर चोरी पे उतर आए हो तुम, जो दिमाग में भरा हुआ है वो कहाँ लेने गए थे तुम? हाँ?
ये गोबर मैं अपने लिए नहीं, अपने मित्र नमन के लिए लाया हूँ। नमन भाई, ये गोबर तुम हफ्ते भर के लिए लगाओ लगाओ, ये तुम्हारे बंजर जमीन पर ऐसे बालों के खेत लहलाएंगे, देखना। अरे मैंने भी ट्राई किया है। हाँ?
तो आपके बाल क्यों नहीं आए अभी तक फिर?
बाल किस लिए चाहिए? कॉन्फिडेंस के लिए। मैंने 3 दिन गोबर लगाया, मेरे में कॉन्फिडेंस आ गया।
देखो नमन, अगर तुमको मिष्टी का प्यार और सर पे बाल चाहिए तो फिर ये ट्राई करो, ये गोबर।
हाँ हाँ, ट्राई करो।
कर लो कर लो
कर लो कर लो।
आप लोग कह रहे थे हम कोशिश करेंगे।
ठीक है, करो करो, लेकिन नमन एक बात याद रखो, बुलबुल पांडे को ये पता नहीं चलना चाहिए कि तुम हम सबसे मिलते हो।
ठीक है।
अब जाओ तुम नाले में नहा के आओ।
जाओ जाओ जाओ।
साफ भी तो करना ना।
हाँ फिर
आओ तुम दोनों मुझे नहलाओ।
पागल क्या है? बिल्ले, भाग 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 भाग।
क्या चलता है इन सबका?
हर जगह बदबू फैलाएगा आदमी।
उम्मीद है ये बिल्ले का गोबर वाला आइडिया काम कर जाए।
हाँ बेचारा।
यार का क्रिमिनल है कि मच्छर जो जेल के अंदर भर दिए हो हैं? अरे इतना फोकस करके सोने का कोशिश कर रहे हैं, सोने नहीं दे रहा है सब। मच्छर का कुछ व्यवस्था व्यवस्था करवाइए भाई, जिंदगी बर्बाद कर दिया काट के।
अरे भाई, आदमी से और का उम्मीद कर सकते हो, ये तो खुद एक मच्छर है, मोटका वाला, खून पीने वाला।
तुम्हारा भाईचारा
आपका तारीफ कर रहे थे सर।
दिख रहा है हमको। और तुम ज्यादा नखरा मत करो, यह ना थाना है, कोनो होटल नहीं है। और दोस्ती कर लो इन मच्छरों से, कहा है कि बहुत लंबा सजा होने वाला है तुमको। महिला पुलिस थाना है, लखनऊ का बेस्ट पुलिस थाना।
सही बात है ये है। नहीं मतलब सर ये ऐसा कहता है।
<laughs> ये बोल रहा है बहुत मजा आने वाला है उसका थाना का नाम मिट्टी में मिलते हुए देखने का। लोगों से थू थू ना करवाया ना तो हमारा नाम भी बुलबुल पांडे नहीं। क्या कह रहे हैं?
हे भगवान मदद कीजिए हमारा। हे भाई, अच्छा एक बात बताओ यार, चंडाल जैसा इंसान कौन लगता है तुम्हारा?
अरे चंडाल बिस्खोपड़ा हमारा जीजा है।
अरे गलत हाथ में चली गई दीदी ना।
भाई अब याद मत दिलाओ मनहूस दिन।
लेकिन कोई बात नहीं, तुम सही बदला ले रहे हो, ठीक है।
गिन गिन के ले रहे हैं तो।
संतू जी, संतू जी आ गए। संतू जी, संतू
जय हिंद सर, थोड़ा काम था प्लीज। Thank you.
जानते थे हम जानते थे संतू जी, हम जानते थे कि महिला पुलिस थाना में ना हमारे बिना अकेले आपका दिल नहीं लग रहा होगा संतू जी। एक पैर पर भागते हुए आई हमसे मिलने के लिए। <laughs> आई देख भाई, भाई पोटली देख, ये पोटली में ना अपना हाथ से खाना बना कर लाई है हमारे लिए। संतू जी क्या बनाई है?
खाना नहीं लेकर आई हूँ, रिपोर्ट्स लेकर आई हूँ, तेरे सिग्नेचर चाहिए।
भाभी गुस्सा है लगता है।
पेन लाओ ना यार।
वैसे भी मुझे लगा तू यहाँ बैठे बैठे मच्छर ही मार रहा होगा, इससे अच्छा थोड़ा काम कर ले।
वाह क्या बात है, देख लॉकअप में भी बैठकर काम कर रहा है और एक तू है जो यहाँ निकम्मा, नकारा, लाचार और मुफ्तखोर बैठ के यहाँ मुफ्त की रोटियां तोड़ रहा है। सर ऐसा आप कहते हमारे बारे में, अगर हम आपकी जगह होते तो?
अरे होते तब ना, इतना बड़ा बड़ा गाली दे दिया हमको। जाओ।
चीते तू टेंशन मत ले, तुझे बेगुनाह हम साबित कर देंगे। वो जो नमन है ना वो अपनी टीम पे आ गया है।
अपनी टीम में आ गया है संतू जी? हम लोग मैच खेल रहे हैं क्या कि अपनी टीम में आ गया?
ये भक तुझे फ्री करने के लिए यहाँ से नमन अपनी साइड आ गया, वो रेडी हो गया कन्फेस करने के लिए।
अच्छा अच्छा ठीक है संतू जी, ठीक है।
ठीक है चल बाय, सी you soon.
सीना हम भी बहुत सीना चाहते हैं आप, मतलब कि हम भी बहुत देखना चाहते हैं आपको संतू जी, लेकिन यहाँ पर नहीं, अपना थाना नहीं है ना, महिला पुलिस थाना आएंगे तो आपको जी भर के देख। I miss you Santu ji. चली जाइए जब तक आंख बंद किए निकल जाइए।
वैसे भी तूने जो किया है ना अंदर ही रहना चाहिए तू।
बाय संतू जी।
जय हिंद सर।
ये महिला पुलिस थाने वाले जरूर इको बाहर निकालने के लिए कौन खिचड़ी पका रहे हैं, लेकिन शायद भूल गए हैं कि बुलबुल पांडे के शिकंजे में अगर कोई फंस जाए तो लाख कोशिश कर ले <laughs> निकाल नहीं पाएंगे।
मैडम वो भैंस का गोबर है ना, मैंने पैक बंद करके लाया टिफिन में, बिल्कुल बदबू नहीं आएगी। हाँ हाँ मैं पहुंच ही रहा हूँ, हाँ बिल्कुल। हे, तुम दोनों इधर क्या कर रहे हो रे?
इसको अच्छी चाय पिलाने लाया था।
तो ठीक है लगे रहो।
अबे चपड़गंज कहाँ से आ रहे हो?
अरे दिख नहीं रहा है, टिफिन लिया है, टिफिन का धंधा शुरू किया इसने, कब तक चोरी चिकारी करेगा? बहुत सही। मेहनत कर।
कब्रिस्तान में कब्र खोदने का भी धंधा शुरू किया, तेरे लिए खोदूं? बात करता है।
टिफिन में क्या, टिफिन में देखा ना क्या है?
टिफिन में <laughs> कुछ नहीं है, कुछ नहीं, एकदम खाली है देखो।
नो, देख बिल्ले, झूठ बर्दाश्त नहीं मुझे। देख बिल्ले, सच सच बता दे, टिफिन में क्या है? कुछ तो भी तू छुपा रहा है हमसे। जल्दी बोल, हाथाबाजी सटक ली।
ए, नहीं बताऊंगा तो खुजाएगा तू।
खुजाएगा नहीं, तेरे सारे राज maddam sir को बताएगा और हम भी बताएंगे। अब बोल।
मेरे सारे राज? अच्छा ये मुझे देखो, किसी को बताना मत। नहीं, इस टिफिन के अंदर एक नायाब चीज है। ये नायाब चीज मैंने नायाब के लिए, नवाब के लिए मंगवाई है। हाँ, हिमालय के अलग अलग वादियों से 626 जड़ी बूटियों से बना है। इसको पता है क्या बोलते हैं? यौवन प्राश।
यौवन प्राश?
धीरे से। इस यौवन प्राश का सेवन करने से इंसान का यौवन कायम रहता है, बरकरार रहता है, जवान रहता है इंसान।
अरे तभी मैं सोचूं, वो नवाब की जवानी खत्म ही नहीं हो रही है, बेगम पे बेगम बनाई जा रहा है वो।
यस।
बिल्लू भाई, बिल्लू भाई,
बिल्लू भैया बैठो।
अपने दोनों भाइयों को भी थोड़ा थोड़ा यौवन प्राश दो ना।
थोड़ा थोड़ा।
अच्छा, थोड़ा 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 थोड़ा। मेरा राज बताने वाले थे ना maddam sir को, हैं?
कौन सा राज, कैसा, किसका राज?
बिल्ले, मैं तेरे सामने रिक्वेस्ट करता हूँ, माँ का, बाप का, दादा का, सबके तरफ से मैं माफी मांगता तेरे को। प्लीज मेरे को ये यौवन प्राश दे दे यार।
हाँ, एक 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 चम्मच ले लो।
हाँ ठीक ठीक।
ए
बाबू चम्मच दो, चम्मच।
एक एक चम्मच का 100 रुपए।
100 रुपये कुछ ज्यादा नहीं है।
तो ठीक है, मत।
अरे भाई भाई
रुक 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 रुक, 100 क्या दे दो, पैसे दे दो।
बिल्लू अपना भाई है।
दे दो दे दो, हाँ हाँ, खोल खोल, नायाब चीज है।
बिल्लू अपना भाई है।
हाँ। अबे बिल्ले, ये टिफिन से इतनी बदबू क्यों आ रही है?
बदबू प्राचीन जड़ी बूटी का अपमान, इंसल्ट नहीं मिलेगी।
नहीं नहीं बिल्लू मेरे भाई, नाराज मत हो, नाराज मत हो। सच बताइए बदबू क्यों आ रही है?
अभी देखो, ये बदनाम बदनाम रोज रोज नहाता नहीं है तो इसके बदन से बदबू आती है। तो ये जड़ी बूटी प्राचीन जड़ी बूटी है, तो ये बरसों तक नहाई नहीं होगी ना, तो बदबू तो आएगी, आएगी नहीं। अरे इसको सूंघोगे ना तब भी ऊर्जा आएगी।
सुंघाओ सुंघाओ।
अच्छा ये लो सूंघो। आई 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 आई,
ऊर्जा का संचार हो रहा है।
हाँ, ले लो, तुम भी ले लो।
नहीं नहीं, सही है सही है सही है।
आई ऊर्जा।
इसको हम खा सकते हैं?
खा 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 सकते हैं। अरे ये यौवन प्राश है, इसको सेवन करना होता है, प्राशन करना होता है, खा नहीं।
तो सेवन करें, सेवन करें,
सेवन करो। एक कैसा कैसा लग रहा है?
ऐसा लग रहा है जैसे अभी अभी जवान हुआ हूँ। चारों दिशाओं से ऐसे जवानी फूट फूट के आ रही, हट जा। यस जवानी, यस जवानी, हट, जवान हुआ हूँ अभी।
गोबर से इतनी शक्ति कैसी? हाँ अच्छा लगा ना?
हाँ बहुत अच्छी। बिल्लू अपना भाई है।
हाँ, चल। अरे एक मिनट, एक मिनट। हेलो, मैं पहुंच ही गया हूँ, आप टर्न करके देखना, मैं सामने ही मिलूंगा आपको। हाँ हाँ
मैं उठ जाऊंगा। हाँ उठ जाऊंगा। ये देख, ये
चलो बिल्लू। हमा कोई है? इतना सन्नाटा कहाँ है आज?
हाँ आज एकदम खाली खाली क्यों है? मतलब उस दिन तो एकदम भरा पड़ा था, कस्टमर आ रहे थे, जा रहे थे, खाना खा रहे थे, पी रहे थे, आज एकदम खाली खाली। ये देखो आगे।
बिल्लू जी, आपने हमारे इतने सालों की मेहनत पर गोबर फेर दिया। हम कितनी बार भी नहा ले, हमारे शरीर से गोबर की बदबू जा ही नहीं रही। और कस्टमर तो बाहर ही से भाग जाता है गोबर की बदबू सूंघ के। उसको लगता है कि हमने रेस्टोरेंट नहीं तबेला खोल लिया है। और तो और पूरा स्टाफ ही छुट्टी पे चला गया।
देखो नो टेंशन, अभी हमने आपके लिए ताजा ताजा गोबर मंगाया है। मतलब जैसे भैंस ने छोड़ा वैसे ही मैंने जमीन पर लगने से पहले ही लपक लिया। तो ये ताजा ताजा है, लगा लो। देखो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ले लो।
Billu ji please don't mind, हमें ये आपका गोबर नहीं चाहिए।
ये मेरा गोबर नहीं है, भैंस का गोबर है।
अरे यार, अब जो भी हो भैंस को हमें नहीं चाहिए।
हम अजीब टोप आदमी हो तुम, ऐसे तो धाड़े मार मार के बोल रहे थे कि हाँ हम कॉपरेट करेंगे, हम कॉपरेट करेंगे, और अब देखो कॉपरेट नहीं कर रहे हैं आप। देखो ऐसा जज्बात से समझा रहे, समझ लो, वरना चुप रहो, वरना हमारा डिपार्टमेंट अलग है, हमारा डिपार्टमेंट सिर्फ घूसे और लात का है, समझ रहे हो?
का नमन नमन उजला चमन।
बुलबुल।
हाँ बुलबुल क्या आवाज?
मैं मनहूस आदमी यहाँ क्या कर रहा है? बिल्लू भागो कहीं छुपो, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। बिल्लू कहीं ये इधर इधर।
कहाँ छिपे?
हाँ वाह, बहुत बढ़िया बना है।
एक महीना से हम घर नहीं आए और आपको लगता है हम आपको याद नहीं करते हैं? बहुत याद करते हैं, बहुत याद। हाँ।
इसको याद नहीं उबासी बोलते हैं जो तुमको आ रहा है धर्मपत्नी।
सभी पुलिस विभाग का यही हाल है पतिदेव। कोविड महामारी के चलते सब 24 घंटा से ऊपर ड्यूटी कर रहे हैं, बता रहे हैं आपको, बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए, दिन रात सुबह शाम लोगों की मदद के लिए। 2-2 महीना से सब अपने घर नहीं गए, आपको पता है। कोई भी अपने बारे में नहीं सोच रहा है, तो फिर हम कैसे अपने बारे में सोच सकते हैं? और वैसे भी कंटामिनेंट जोन की वजह से हमें एक नई जगह पर शिफ्ट कर दिया है। यहाँ बहुत पेंडिंग काम पड़े हैं और आप कह रहे हैं आराम कीजिए।
अरे तो हम कब मना कर रहे हैं भाई, जो कर रही हो करो, बहुत अच्छा काम कर रही हो, पर अपने सेहत का भी तो ख्याल रखो ना।
रखते हैं पतिदेव, रखते हैं ख्याल। आप भी अपना ख्याल रखिए, आप टेंशन मत लीजिए। और maddam sir के आने का टाइम हो गया, चलिए करते हैं आपको फोन, ठीक है?
अरे अरे सुनो सुनो, बात तो सुनो।
अब कहा?
वो फोन रखने से पहले एक बार वो बोलो ना, I love you बोलो ना।
कहा आप भी अच्छा बोलते हैं।
I love you.
ये आवाज को क्या हुआ तुम्हारी भाई?
नहीं नहीं, हमारा आवाज इतना गंदा नहीं है। ये Cheetah हमारे सामने उंघिया रहा है, बकर बकर करता रहता है नींदों में।
अरे तुम उसको छोड़ो ना यार, तुम बोलो ना I love you, जल्दी से बोलो ना।
I love you. ठीक है, अब रखते हैं।
I love you.
तुम्हारी मैया की सासू मैया।
कौन है मैडम?
तुमको किस चीज का पैसा मिलता है? यहाँ बैठ के ये सपनों में बात करने का पैसा मिलता है, इश्क के चोच लड़ाने का पैसा मिलता है, या फिर काम करने का पैसा मिलता है?
क्या करें मैडम, लेकिन सपना बड़ा हम सबका जोर थोड़ी है। मैडम जो आप तोड़ी ना वो किसी मुजरिम का हड्डी नहीं, बल्कि हमारा प्यारा सा भोला सा क्यूट सा सपना था।
मुंह पे चिपकेगा।
हमारे सपना में ना इसे सन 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 हवा चल रहा था। उसी हवा में ना संतू जी अपना जुल्फ ऐसे लहराते हुए प्यार से चलते हुए हमारी तरफ आई थी। हमारे पास आकर ना इसे एकदम भोलेपन से ऐसे खड़ी थी और हम भी संतू जी के बगल में खड़े थे, ऐसे एकदम गदगदाए हुए बावले से संतू जी को ना ऐसे अपना गला में भर लिए, उनके कंधा पर ऐसे झुक कर बोले कि हम संतू जी। चुड़ैल है।
चुड़ैल नहीं है, संतू है, भूल गए उसको नींद में चलने का बीमारी है।
एक सेकंड PushpaJi, संतू जी सो जाइए। Good night, sweet dream. भागिए भाग भाग,
भुट्टा, अब क्या भुट्टा खाना है आपको सुबह सुबह? दुपट्टा
थूक देंगी थूक देंगी, पीछे भागिए। जल गया, बवाल कर देंगे। छुपाइए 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 छुपाइए।
छुपाओ इसको, छुपा।
दिखाइए दिखाइए हमारा दुपट्टा, देखा
ना ना पुष्पा पुष्पा बाप,
हमारा दुपट्टा जला दिया ना।
PushpaJi PushpaJi, नींद पूरा ना होने की वजह से ना बेध्यानी में ऐसा हो जाता है। Sorry sorry.
नींद हमारी भी पूरी नहीं हुई है चीते, हम भी लगातार ड्यूटी कर रहे हैं इतने दिनों से, हमसे तो ऐसा कुछ हुआ नहीं कभी।
बताओ किसका नींद पूरा नहीं हुआ है? PushpaJi का। अच्छा तो वो कौन है जो हर 2 घंटे बाद 2 घंटे के लिए रेस्ट रूम में जाके ऐसे पसर जाता है? वो कौन है?
तमीज से बात कीजिए, आप शायद भूल रही हैं, हम सास हैं आपकी।
नहीं नहीं, हमको याद है आप हमारी सास हैं, लेकिन वो घर पर।
यही तो दिक्कत है ना आपके साथ।
हमारे
आप
एक मिनट एक मिनट, अभी थके हारे हालत में ना maddam sir यहाँ पर आती होंगी, आप लोग ऐसे लड़ते हुए देखेंगे क्या सोचेंगे वो। प्लीज मत लड़िए।
maddam sir आने वाली है, हमको यूनिफॉर्म पहनना, ड्यूटी। हटिए PushpaJi.
हाँ हाँ, इन्हें यूनिफॉर्म पहना, हमारा दुपट्टा जला दिया।
चीते, ये नालायक टेबल बंद कैसे होता है?
PushpaJi वहां से मुड़िए उसको वहां पे।
वही तो कोशिश कर रही हूँ।
वाह चीते वाह, कभी संतू के टेबल जैसे ना हमारा टेबल भी सजाओ। PushpaJi लाइए लाइए, ये
बंद। क्या है ये? Madam sir,
Madam sir,
madam sir,
madam sir,
madam sir,
madam sir,
आंखें खोलिए madam sir,
madam sir
madam sir.
madam sir आंखें। क्या हुआ, आप ठीक तो है ना?
PushpaJi
हाँ हाँ हम ही हैं, आप आइए, ये बाहर आइए, आइए आराम से।
आइए maddam sir आइए।
आप कब आई नाइट ड्यूटी से?
बस अभी थोड़ी देर पहले पता नहीं कैसे हमारी आंख लग गई।
वो तो होगा ही ना maddam sir, आपकी नींद कहाँ पूरी हो रही है, इतनी तो दिन रात ड्यूटी कर रही हैं आप। हमारी बात मानिए, थोड़ा आराम कर लीजिए, आपको आराम की सख्त जरूरत है।
PushpaJi यहाँ सबको आराम की जरूरत है, सबकी हालत खराब है।
नहीं नहीं maddam sir, आप प्लीज आराम कीजिए, आप थोड़ी देर सो जाइए, आपकी सेहत पे असर पड़ सकता है। Cheetah तुम फटाक से ना अदरक वाला कड़क चाय बोल दो maddam sir के लिए। हाँ
जहर का प्याला पिलाता था बदनाम हुआ, लेकिन पिलाता तो था। अब हमको जाना पड़ेगा चाय बोलने के लिए, क्या करें हम?
रुको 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 Cheetah, एक मिनट रुक जाओ।
हाँ मैडम सर।
देखिए karishma singh, हम जानते हैं कि हम सब थके हुए हैं, लेकिन बहुत काम है, खास करके अब जब ये थाना यहाँ शिफ्ट हो चुका है तो और भी जिम्मेदारियां बढ़ चुकी हैं, हम आराम नहीं कर सकते। इनफैक्ट Cheetah तुम चाय ले ही आओ, हम चाय पीकर थोड़े फ्रेश हो जाएंगे।
बे ठीक मैडम ठीक।
जाओ। PushpaJi वो जो रिपोर्ट थी उसके बारे में हमने आपसे।
अरे संतू,
ओ मैडम से कोई बात नहीं, अब शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं, बहुत लोगों को बीमारी होती है नींद में चलने की।
हाँ मतलब
मतलब आप नींद में चल रही थी तभी तो आप उनसे टकराई ना।
हाँ संतू, हम नींद में चल रहे थे, thank you हमें जगा दिया।
हाँ। वैसे एक बात बताऊं, मैं भी कभी कभी नींद में चलती हूँ।
संतू जी।
नहीं सच में?
हाँ, बस आपकी तरह से टकराती नहीं हूँ।
उफ, ये गर्मी बहुत ज्यादा।
maddam sir आप चलिए,
हाँ चलिए, ये तो खैर चलता ही रहेगा। अब कौन है?
maddam sir हम देखते हैं।
वो देख लेंगे, आप चलिए ना।
Delta 1 reporting.
Madam
Karishma Singh, क्या हुआ, आप कहाँ जा रही हैं?
madam
नहीं maddam sir, आप आराम कीजिए, आपको आराम का सख्त जरूरत है, हम सब संभाल लेंगे।
हाँ हाँ वो ठीक है, लेकिन आपको किससे बात हुई, आप कहाँ जा रही हैं बताइए हमें।
नहीं नहीं maddam sir, हम संभाल लेंगे, आप हम पे भरोसा रखिए।
karishma singh बात भरोसे की।
मैडम
हे भगवान, पता नहीं अब कौन सा नया झमेला खड़ा करने वाली। एक तो इनकी नींद पूरी नहीं हुई है maddam sir, वैसे भी वो पगलाई हुई है, पता नहीं क्या सुन लिया वायरलेस पे, कुछ अनर्थ ना हो जाए।
PushpaJi, अब वो तो वहां जाकर ही पता चलेगा। चलिए।
नहीं नहीं नहीं, आप बगल वाली सीट पे बैठिए, गाड़ी हम चला लेंगे, आपकी नींद पूरी नहीं हुई है।
ठीक है ठीक है, आप चलाइए गाड़ी। Santosh शर्मा, हमें karishma singh की लोकेशन बताते रहना, ठीक है?
जी maddam sir.
चलिए।
हाँ maddam sir सीधा चलते रहिए। हाँ लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट।
हाँ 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 हाँ,
बाहर आओ, बाहर आओ और पीछे का दरवाजा खोलो। सुनाई नहीं दे रहा है? पीछे का दरवाजा खोलो, नहीं तो अभी तुमको खोल देंगे यहाँ पे, समझे? क्या कहे हम तुमको, इंसान कहे या हैवान कहे, बताओ हमको। क्योंकि इंसान ना कभी ऐसा हरकत नहीं करेगा, और अगर हैवान होता तो वो तुमसे घटिया और बुरा नहीं होता। इंसानों की सांसें छीनने का जो तुमने ये नीच हरकत किया ना, इसके लिए हम तुम्हें क्या करें? जमीन में गाड़ दे या फिर आसमान में पहुंचा दे, बताओ हमको, बताओ।
कहाँ ये बीच में टेम्पो खड़ा करके रखा है? एक मिनट रुकिए रुकिए रुकिए। karishma singh की बाइक। भाई साहब, ये मैडम कहाँ गई? ये रही karishma singh. आप यहाँ क्या कर रही हैं? जरा बताने की जहमत उठाएंगी आप?
maddam sir, वायरलेस पे ऑक्सीजन सिलेंडर का कालाबाजारी का टिप मिला था हमें। शक था कि इस टेम्पो में अवैध ऑक्सीजन सिलेंडर गैर कानूनी तरीके से ब्लैक में बेचने के लिए लेके जाए जा रहे हैं। हमने टेम्पो का पीछा किया, टेम्पो को जब्त कर लिया।
और टेम्पो ड्राइवर कहाँ है?
वो इंसानियत का दुश्मन, इंसान की जिंदगी का सौदा करने वाले को जहाँ होना चाहिए था ना maddam sir, हमने उसको वहां पहुंचा दिया।
हाँ, लेकिन कहाँ?
ऊपर।
karishma singh, ये क्या कह रही हैं आप? आप एक पुलिस ऑफिसर होकर ऐसा काम कैसे कर सकती हैं? आपने एक आदमी को मार दिया। आप जानती भी हैं अब क्या होगा। हम आपके बारे में जो शुरुआत से सोचते आए ना, वही सही है। आप एक इररिस्पांसिबल, इमेच्योर और एक एरोगेंट पुलिस ऑफिसर हैं जो अपनी इस डंडे की फिलॉसफी को प्रूव करने के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है, कानून तोड़ भी सकती है, कि इंसान को मार सकती है। अरे देखो ना, ये क्या है?
देखो, हाँ क्या हो रहा है?
अरे इसको क्या कर दिया?
ये क्या हो रहा है?
अरे यार, हाँ देखना देखना, अरे सब।
हाँ हाँ हाँ, अरे बचाओ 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 बचाओ
अब हम खुद आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और ऐसी कार्रवाई।
maddam sir, maddam sir, वो ऊपर तो देखिए।
क्या है PushpaJi?
बचाओ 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 बचाओ, छोड़ दो मैम, बचाओ मैम, मेरा हाथ छूट रहा है मैम,
हम जानते हैं maddam sir, हम कितना भी कोशिश कर ले लेकिन आप पे अपना भरोसा कभी नहीं बना पाएंगे।
बचाओ बचाओ बचाओ,
लेकिन हम भी ना बचपन से हमारा बहुत सीरियस प्रॉब्लम रहा है कि हम बहुत जिद्दी हैं, जो ठान लेते हैं वो करके रहते हैं। इसलिए एक दिन बहुत जल्द हम आपको ये प्रूफ करके रहेंगे कि हम भी एक जिम्मेदार पुलिसकर्मी हैं और कानून का उतना ही सम्मान करते हैं जितना आप करती हैं।
karishma singh देखिए, आप सही कह रही हैं, हमने गुस्से में आपको कुछ ज्यादा ही कह दिया। I am really sorry. आप एक जिम्मेदार ऑफिसर हैं और हमें आप पर पूरा भरोसा है, ठीक है? I am sorry.
मुझे माफ कर दीजिए, छोड़ दीजिए मैडम, मेरा हाथ छूट रहा है मैडम, मेरा हाथ छूट रहा है मैडम।
सुनिए तो, आपने उसे हवा में उड़ा तो दिया, अब उसे नीचे कैसे उतारेंगी?
नहीं मैडम, मुझे मारना मत, मुझे मारना मत मैम, मुझे मारना मत मैम, नहीं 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 मैम, मुझे छोड़ दो मैम, बचाओ।
मजा आ गया मैडम, क्या सबक सिखाया आपने इस बदमाश को। इसीलिए आपके महिला थाने का नाम इतना फेमस है। बढ़िया मैडम, बहुत ही बढ़िया।
आपके हौसला अफजाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन ये काम हमने अकेले नहीं किया, हमारी पूरी टीम ने हमारा साथ दिया है, खासकर एक इंसान ने जिसकी वजह से आज ये क्राइम होने से पहले रुक पाया है, और वो है हमारे थाने की एसआई karishma singh.
Madam sir, आप दोनों चश्मे लगाइए ना। क्या है, ड्यूटी की वजह से नींद पूरी नहीं हुई है ना, तो आंख के नीचे वो डार्क सर्कल्स है ना, छुप जाएंगे। शिव जी, इन दोनों की जोड़ी ऐसे ही बनाए रखे, नजर ना लगे इन दोनों को।
हसीना मैडम, अरे हसीना का लग रही है, मतलब का लग रही है? नॉर्मली तो लग रही है जैसे लगती हैं। और आपका मैडम, आपका फोटो नहीं छपा? ले, ये लोग आपका फोटो काट दिया, मतलब जो असल में केस सॉल्व किया उसी का फोटो काट दिया। अरे तो बहुत गलत है भाई, बहुत ज्यादा गलत है। लेकिन ये बात भी सही है मैडम, क्या है कि फिल्म में तो एक ही तो हीरो होता है ना, और यहाँ की हीरोइन तू है, मतलब थाना की इंचार्ज तो वही है ना। हाँ, अगर ये थाना की इंचार्ज आप होती तो आज आपका भी फोटो लगा होता है यहाँ पर। अब क्या कर सकते हैं?
मैडम, आपके लिए लेटर आया है।
हमारे लिए लेटर आया इस पते पे, कौन भेजा?
क्या पता कुछ अच्छा ही होगा।
हाँ दिखाओ।
हाँ हम पढ़ते ना।
एक मिनट PushpaJi, हमारा लेटर है तो पहले हम पढ़ ले तो ज्यादा अच्छा होगा।
ठीक है, तुम पढ़ो, तुम पढ़ो।
हाँ मैडम, हमको नहीं पढ़ना था, जबरदस्ती पढ़वा रही है मैडम।
Cheetah पहले हम पढ़ेंगे ना, जिसका हम आओ। हाँ
हम अरे
जय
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 मैडम।
Madam sir.
Madam sir. जय हिंद। क्या हो रहा है यहाँ पर?
वो क्या है, करिश्मा जी के लिए खत आया ना, तो वो पढ़ रहे थे।
दीजिए,
हमारा है maddam sir, हमारे लिए आया।
सरकारी खत है karishma singh,
कहाँ है maddam sir, क्या लिखा है लेटर में?
आपका ट्रांसफर लेटर है। आपको बुलबुल पांडे के थाने में ट्रांसफर किया जाता है as a station in charge.
ये अचानक ट्रांसफर कैसे?
बुलबुल पांडे हॉस्पिटलाइज्ड है।
हमको मैडम जैसा उसका हरकत है ना, हमको पूरा यकीन है कोई बहुत मारा होगा उसको।
नहीं नहीं चीते, वो बहुत ज्यादा अपना दिमाग चलाते हैं ना, तो शायद ब्रेन ट्यूमर हो गया होगा।
उफ, ये
तबीयत खराब होने की वजह से बुलबुल पांडे हॉस्पिटलाइज्ड है और उन्हें रिकवर होने में शायद थोड़ा वक्त लग जाए, इसलिए तब तक के लिए आप वहां जाएंगी, वहां की इंचार्ज बन के।
कब लेना है करिश्मा मैडम को चार्ज?
आज ही?
हाँ
हाँ, इसमें लिखा है कि जैसे ये लेटर आपको मिले वैसे ही आप ड्यूटी ज्वाइन करें।
जी।
देखिए सर, प्लीज हमारी बात समझने की कोशिश करिए। हम भी यहाँ बहुत अंडरस्टाफ्ड हैं और बहुत ओवरवर्क्ड हैं। karishma singh अगर अभी यहाँ से चली गई तो हम कैसे मैनेज करेंगे सर? हम बहुत प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। आप प्लीज कुछ भी करिए और karishma singh का ट्रांसफर ऑर्डर कैंसिल करवाइए।
का समस्या का है maddam sir का? काहे नहीं चाहती कि हम भी स्वतंत्र रूप से कोई थाना संभालें और साबित करें कि हम भी अकेला थाना चलाने की पूरी काबिलियत रखते हैं। मतलब इनको अब भी यही लगता है कि हम अकेले थाना चलाने में सक्षम नहीं हैं।
जी सर, जी सर, आप ठीक कह रहे हैं। हम आपकी परेशानी भी समझते हैं। जी सर, ठीक है सर, फिर हम फोन रखते हैं। जय हिंद।
क्या हुआ? क्या कहा डीएसपी सर ने?
वही जो लेटर में लिखा है। PushpaJi, हर जगह यही हाल है। महामारी की वजह से सारे पुलिस स्टेशन अंडरस्टाफ्ड हैं। कुछ दिनों के लिए हमें karishma singh को बुलबुल पांडे के थाने भेजना ही होगा, सरकारी ऑर्डर है।
अब ऑर्डर है तो क्या कर सकते हैं ना, सरकारी आदेश का अवहेलना तो हम नहीं कर सकते हैं। और वैसे भी कुछ दिनों का बात है, वापस तो हमको यहीं आना है। अब ठीक है, तो फिर यही सही, हम पैकिंग करते हैं अपना जाके। जय हिंद। उफ, ये मासूमियत।
हैं?
अरे हम जंग पे थोड़ी जा रहे हैं शहीद होने संतू, बगल वाला थाना में जा रहे हैं। जब तुमको हमारी याद आए तुम भागी चली आना। टोपा वाला चेहरा लेके हमको मत भेजो अभी यहाँ से। ठीक करो अपने चेहरे को, ये रोंदड़ी शक्ल हमको नहीं चाहिए। हंसो हंसो और हंसो और हंसो और थोड़ा और। ये हुई ना बात। जब भी मन करे मिलने आ जाना।
Cheetah अनजाने में ही सही, लेकिन तुमने बहुत पते का बात बोल दिया, तुमको पता है?
हाँ?
तुमने सही बोला, हीरो एक ही होता है, दूसरा जितना मर्जी मेहनत कर ले, जितना भी कोशिश कर ले, वो साइड हीरो ही रह जाता है। बहुत हो गया ये साइड हीरो का रोल, अब हम भी हीरो बनेंगे और न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पे ना सिर्फ हम आएंगे। आ गए आपके पास। नहीं, हमको समझ में नहीं आ रहा है PushpaJi, आप काहे उदास हो रही हैं? नहीं, आपको तो खुश होना चाहिए ना कि कुछ दिनों के लिए ही सही बला तो टली। अब खाइए मजे से आपके गोलगप्पे, चाट मसाले और आपके ये छोला भटूरे सब भर भर के, कोई आपको रोकने टोकने वाला नहीं है।
हजम भी तो होना चाहिए ना, आपसे बिना लड़े खाना पचता कहाँ है हमें।
अरे हम जहाज के पंछी हैं, जाएंगे भी तो वापस जहाज में ही आएंगे ना, लौट के घर ही आएंगे ना। फिर निकाल लीजिएगा जितना भड़ास निकालना होगा आपको हम पर, ठीक है? तब तक आप ध्यान रखिए और ये गोलगप्पे वाला चेहरा अपना ठीक कीजिए, आप मुस्कुराइए थोड़ा। हमको नहीं अच्छा लग रहा है ऐसे जाना, आप सब ऐसे उदास, और फिर
देखिए वहां जाके अपना जो दिमाग है ना, जो हमेशा गर्म रहता है, उसे ठंडा रखिए।
हम ठंडा ही रहते हैं।
हाँ, और अपनी सेहत सुनती भी नहीं हमारी बात।
karishma singh, आपको बहुत मिस करेंगे। अपना ख्याल रखिए एंड ऑल the best. जल्दी मिलेंगे।
धन्यवाद maddam sir.
मैडम, मैडम आपके विदाई के लिए पर्सनली हमारी तरफ से एक ठो सरप्राइज है। आइए मैडम, आइए
चलिए।
आइए आइए मैडम।
ऐसा क्या, आइए आइए, क्या हो गया भाई?
अच्छा है ना?
बहुत बढ़िया, चलते हैं।
Thank you, thank you.
karishma singh, हम आपको छोड़ दें?
नहीं maddam sir, हम चले जाएंगे। और वैसे भी जिंदगी में एक टाइम आने के बाद इंसान अपना रास्ता खुद ही बनाता है, और हमें लग रहा है हमारा वो टाइम आ गया जब हम अपना रास्ता खुद बनाएं। आपके भरोसे कब तक कटेगी?
karishma singh, हम जानते हैं कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, पूरा थाना आपको अकेले संभालना है और आप
नहीं संभाल पाएंगे, ठीक से नहीं कर पाएंगे, यही ना?
नहीं, हम ये नहीं कहने वाले थे। हम ये कह रहे हैं कि और आपको अगर कभी भी हमारी जरूरत पड़े तो हमें याद कीजिएगा, हम हमेशा आपके साथ हैं।
जरूरत तो आपको भी हमारा पड़ेगा maddam sir, आप हमें याद कीजिएगा, हम हाजिर हो जाएंगे। आप जैसा ना सही लेकिन आपसे कम भी नहीं।
बिल्कुल।
जय हिंद।
हे भोलेनाथ, हमें आसार ठीक नहीं लग रहे हैं। ये खामोशी किसी बड़े तूफान का संकेत दे रही है। भोलेनाथ रक्षा कीजिए। पता नहीं हमें क्यों ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कुछ बहुत बुरा होने वाला है।